chirag paswan के लिए फिलवक्त कठिन चुनौतियों का समय चल रहा है। NDA में रहते हुए भी इनके सामने लोकसभा चुनाव यक्ष प्रश्न बनकर खड़ा हो गया है। NDA में इनके समक्ष कुछ अनुत्तरित प्रश्न हैं। क्या यही प्रश्न इन्हें NDA छोड़ने का कारण बनेगा? क्या chirag paswan के मन में ये डर है कि नीतीश कुमार विधानसभा चुनाव का बदला लेंगे? क्या नीतीश को अभी भी विश्वास है कि चिराग लोकसभा में भी नीतीश का साथ नहीं देंगे? दूसरी ओर चिराग की शर्त है कि पशुपति पारस को का रिश्ता NDA से टूट जाए, लेकिन फिलहाल यह दिखता नहीं है। इन्हीं सब कारणों की तलाश हम अपने सहयोगी आशुतोष मिश्रा से करना चाहेंगे। चलते हैं आशुतोष मिश्रा के पास। आशुतोष जी।
जी बिल्कुल बिल्कुल पाठक जी, ऑलमोस्ट आपने कहानी का सार कह दिया है। इसी के इर्द गिर्द हमारा ये डिस्कशन रहेगा, चर्चा रहेगी और इसी के इर्द गिर्द chirag paswan अगर जाते हैं NDA छोड़ करके तो यही सारे ऑलमोस्ट रीजंस रहेंगे।
जी। जी।
पहला रीजन जो आपने प्रकाश डाला, इंट्रो में किया, उसको मैं बताता हूँ। सबसे बड़ा प्रश्न ये बना हुआ है कि chirag paswan को ये डर सता रहा है कि जिस तरीके से 2020 के विधानसभा चुनाव में जेडीयू के सामने कैंडिडेट खड़ा करके जेडीयू को डैमेज किया उन्होंने और 43 सीटों पर सिमट, 43 से 45 सीटें हैं उसमें, लेकिन बाद में जमा खान आए थे, कुछ लोग आए थे, एक, एक आदमी और उनके जय कुमार सिंह भी गए थे, तो 43 सीट आई थी उस समय।
जी। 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 जी, जी।
तो एक बड़ी पार्टी से सबसे छोटी पार्टी, तीसरे नंबर की पार्टी बना दी थी। तो नीतीश कुमार भी इस चुनाव में NDA में रहते हैं तो भीतरघात कर सकते हैं और उनके उम्मीदवारों को हराने का काम कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
और chirag paswan को इस बात का डर दिन रात खाए जा रहा है, चैन से सोने नहीं दे रहा है। वो समझ नहीं पा रहे हैं कि NDA से अलग हो या NDA से बाहर जाएं। NDA में रहकर क्या उनका मतलब उनको ये भरोसा नीतीश कुमार दे पाएंगे कि ऐसा नहीं होगा? chirag paswan को बिल्कुल नहीं लगता है। और कहा भी जाता है कि नीतीश कुमार एक बार जिसके लिए मन और मिजाज बना लेते हैं कि इनसे बदला लेना है तो बदला ले करके रहते हैं। और ये बहुत अच्छा मौका मिला है उनके लिहाज से, अगर सही में ऐसा कुछ चल रहा है तो। तो chirag paswan को ये डर सता रहा है और हम चाहेंगे कि आ, कल ही मैंने शक्ति यादव की एक बाइट ली है, chirag paswan पर एक बयान लिया है, उनका इंटरव्यू किया था। उस दौरान जो हम जो कह रहे हैं उस बात का संकेत दिया उन्होंने, इशारा किया या फिर खुल करके कहा कि नीतीश कुमार chirag paswan और NDA में रहते हैं तो उनके उम्मीदवारों को हराने का काम करेंगे।
जी।
नीतीश कुमार chirag paswan को देखना नहीं चाहते हैं, chirag paswan से छत्तीस का आंकड़ा है। हम चाहेंगे कि सबसे पहले दर्शक वो बयान सुने। इसीलिए कहा जा रहा है कि उधर कम सीटों का ऑफर हो रहा है और नीतीश जी आ गए इसके बाद से, और जो जो कही गई थी वो भी फुलफिल नहीं हो रही है, तो यहाँ पर ज्यादा
कम और ज़्यादा कम और ज़्यादा का मतलब नहीं है, ये दुनिया जानती है कि chirag paswan जी से व्यक्तिगत खुन्नस है नीतीश जी को। यह भी यह भी यह भी यह भी लोग जानता है कि जहां से वो लड़ेंगे जदयू पानी पी के उनको हरा देगी, कार्यकर्ता भी उनके खिलाफ काम करेगी, सबको पता है, एक एक आदमी जानता है।
इसीलिए तो, इसीलिए तो गुंजाइश बन गई आप बिल्कुल दर्शक सुन लिए होंगे, व्यूअर हमारे समझ गए होंगे कि शक्ति यादव क्या कह रहे हैं और शक्ति यादव के बयान के इर्द गिर्द ही हमारी बातें हैं। हालांकि दूसरी तरफ नीतीश कुमार को ही ऐसा ही लगता है और नीतीश कुमार भी चाहते हैं कि या तो chirag paswan को बाहर कर दिया जाए और अंदर रहेंगे तो वो फिर से ऐसा खेला कर सकते हैं।
जी।
और इसका संकेत खुद chirag paswan ने दे भी दिया है कि जिन सत्रह, ए, ग्यारह लोकसभा, अ, सीटों पर अपने प्रभारियों के नाम का ऐलान किया, उनमें चार सीट
जदयू की है।
जदयू की है, एक सीट हालांकि बीजेपी की भी है बेगूसराय की, लेकिन चार सीट सीतामढ़ी, वाल्मीकि नगर, गोपालगंज एक और सीट है, वहां पर जेडीयू के प्रत्याशियों के अगेंस्ट में, प्रत्याशियों के अगेंस्ट में नहीं है, जेडीयू की जीती हुई सीट पर अपने प्रभारी के नाम का ऐलान किया है।
जी। जी।
खैर, वो गठबंधन में जब रहता है तो प्रभारी गठबंधन के उम्मीदवार को जिताने का ही काम करता है और पार्टी का वही एक मेन, अ,
जी। हम्म। जी जी करीब करीब हर लोकसभा क्षेत्र में हर पार्टी का रहता है।
बिल्कुल, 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 बिल्कुल प्रतिनिधि रहता है वहां पर जो पार्टी का ये काम का देखता है।
जी। जी जी।
खैर, तो ये एक बड़ा रीजन है। अब नीतीश कुमार chirag paswan अगर बीजेपी शीर्ष नेतृत्व के पास जाते हैं तो क्या बात करेंगे बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व नीतीश कुमार से कि क्या आप chirag paswan को डैमेज नहीं करेंगे, इस बात की श्योरिटी दीजिए, गारंटी दीजिए। तो क्या बोलेंगे नीतीश कुमार कि हाँ मैं श्योरिटी देता हूं, और श्योरिटी दे देंगे तो चिराग समझ जाएंगे कि नहीं करेंगे। बिल्कुल नहीं, यहीं पे तो पेच है। चूंकि जो नीतीश कुमार कहते हैं वो करते नहीं है, जो करते हैं वो कहते नहीं है।
ब- ये तो आपने बड़ी बात कह दी, तो सीट से ज्यादा महत्वपूर्ण तो यही प्रश्न है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बड़ा यक्ष प्रश्न आपने सही कहा और इस यह अनुत्तरित है, इसका उत्तर मिल नहीं पा रहा है।
जी। जी।
लगातार प्रयास कर रहे हैं chirag paswan खास तौर पर कि चूंकि देखिए ये chirag paswan का एक तरह से कहा जाए तो पहला टेस्ट है, बड़ा टेस्ट, पहली परीक्षा है, बड़ी परीक्षा।
जी। जी। जी।
अगर इसमें पास कर जाते हैं तो वो लंबे रेस के घोड़ा साबित होंगे और अगर इसमें फेल हो जाते हैं तो फिर उनके लिए एक नया चैलेंज खड़ा होगा, जो पिछले दिनों पशुपति पारस की वजह से या परिवार टूटने से, पार्टी टूटने की वजह से जो फेस करना पड़ा था, अब जाकर के किसी तरीके से उन्होंने पार्टी को सींचा है, पार्टी को आगे बढ़ाया है।
जी।
अब उसका रिवार्ड मिलने का समय है, लेकिन जब रिवार्ड मिलने का समय आया तो इतने सारी बातें आ गई, उलझने आ गई, दिक्कतें आ गई, परेशानी आ गई।
जी। उलझने हैं। जी।
लहर है, chirag paswan जानते हैं कि मोदी जी के साथ रहना ही, बीजेपी के साथ रहना ही फायदे का सौदा है, लेकिन अगर सब कुछ क्लियर हो तब, सब कुछ सही तरीके से हो तब, लेकिन कौन श्योर करेगा?
जी। जी।
क्या बीजेपी के नेतृत्व नीतीश कुमार से पूछेंगे तो नीतीश बोले कि हाँ मैं भीतरघात करूंगा? बिल्कुल नहीं बोलेंगे वो।
नहीं, नहीं बोलेंगे।
और ठीक वैसे ही chirag paswan अगर बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व से बोलेंगे, नीतीश कुमार पूछेंगे बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व से कि chirag paswan गारंटी देते हैं कि भीतरघात नहीं करेंगे, तो क्या गारंटी है कि chirag paswan नहीं करेंगे? चूंकि चूंकि दोनों में बॉन्डिंग है ही नहीं, दोनों में छत्तीस का आंकड़ा है, दोनों एक दूसरे को देखना तक नहीं चाहता है।
नहीं, नहीं। हाँ।
राजनीति से हटकर भी हम कह सकते हैं कदम। हालांकि हमेशा chirag paswan इनकार करते रहे हैं कि ऐसा नहीं है, हमारी नीतीश कुमार से व्यक्तिगत रंजिश नहीं है, दुश्मनी नहीं है, विचारधारा की लड़ाई है, नीतियों की लड़ाई है, और वो जब जब होगा तब तब मैं उन पर आ, बोलता रहूंगा, कहता रहूंगा, अगर वैसा ही करते रहे तो।
जी, जी। जी।
एक तो ये दोनों का पेच हो गया, समझ लिया, समझ रहे आप।
जी।
दूसरी चीज एक शर्त है या फिर एक chirag paswan की इच्छा है जो बार बार वाकिफ कराते हैं कि पशुपति पारस जी के पास कोई जनाधार नहीं है, उनको आप फायर कीजिए, बाहर का रास्ता दिखाइए।
जी।
बीजेपी इसके लिए तैयार नहीं है, चूंकि जब chirag paswan भी अलग हुए थे तो पशुपति पारस ने साथ दिया था।
जी।
chirag paswan तो 18 जुलाई को NDA में शामिल हुए ना 2023 को, उससे पहले तक तो वो बाहर थे 2020 के विधानसभा चुनाव से लेकर के।
बात है, जी।
हालांकि उपचुनाव में मदद की थी उन्होंने, या जब भी बीजेपी को जरूरत पड़ी chirag paswan की तो chirag paswan सीना तान करके खड़े रहे, मजबूती के साथ खड़े रहे, और इसका परिणाम भी दिखा कुढ़नी, गोपालगंज, मोकामा, इन सब चीजों सी, सीटों पर तो उपचुनाव में भी परिणाम दिखा सब जगह।
हाँ, अ ज़रूर, ज़रूर। ठीक है।
तो ये सारी चीजें हैं। रही बात पशुपति पारस का, तो पशुपति पारस को कम सीट देने के लिए बीजेपी है, लेकिन हटाने के पक्ष में नहीं है। chirag paswan अड़े हुए हैं। अड़ने की वजह यह भी है कि पशुपति पारस हाजीपुर सीट चाहते हैं, chirag paswan उनको देना नहीं चाहते हैं। बीजेपी उलझन में है कि किसको दे न दे। ये भी एक है कि अंतिम वक्त में कहीं ऐसा ना हो जाए, चूंकि देख रहे हैं कि आप पशुपति पारस भी लगातार ताल ठोक रहे हैं कि हाजीपुर पर तो कोई कॉम्प्रोमाइज का सवाल ही नहीं है, ईगो की लड़ाई बना, प्रतिष्ठा का प्रश्न बना दिया उन्होंने। तो कई ऐसे बिंदु हैं जो कि लगता है। और दूसरी बात ये कि फिलहाल जो NDA में नीतीश कुमार के आने के बाद जो परिस्थिति बन गई है और पहले जो कमिटमेंट किया जा रहा था चिराग को जितनी सीटें कमिटमेंट की जा रही थी उसमें अंतर पड़ रहा है, प्रैक्टिकली वैसा संभव नहीं है। इस बात से भी आशंकित है chirag paswan, इसलिए बार बार मिलना जुलना हो रहा है। जानना चाह रहे हैं कि हमें उतनी सीटें दी जा रही है कि नहीं दी जा रही, मुझे बताया जाए, लेकिन शीर्ष नेतृत्व अभी तक क्लियर नहीं कर रहा है, घुमा फिरा के बातें रख रहा है।
मिल रही है
बीजेपी चाहती जरूर है रहे, लेकिन क्लियरिटी नहीं है अभी तक। क्लियरिटी हो भी कैसे, चूंकि नीतीश कुमार भी अभी जाने वाले हैं, आज ही आज ही रवाना होने वाले हैं नीतीश कुमार दिल्ली के लिए।
जी।
वहां पर प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री हाँ, प्रधानमंत्री मोदी से भी मुलाकात होगी, अमित शाह से भी होगी, नड्डा से भी बात होगी।
भरसक भरसक हो भी गए हों।
जब मुलाकात होगी तो निर्णायक बातचीत होगी। इन्हीं सब चीजों के लिए बातचीत के लिए बुलाया जा रहा है। चूंकि पशुपति पारस ने कहा है कि 9 फरवरी को जब संसद का सत्र खत्म होगा उसके बाद NDA में सीट शेयरिंग के लिए सारे घटक दल बैठेंगे।
जी।
तो जब बैठेंगे तो यही सब तो पेच सुलझाना है, लेकिन फिलहाल पेच सुलझता हुआ नजर नहीं आ रहा है। chirag paswan लगातार कैलकुलेशन कर रहे हैं, गुना भाग कर रहे हैं कि कौन सा फॉर्मूला होगा जो कि उनको जितनी सीटें चाह रहे हैं उसके इर्द गिर्द सीटें मिल जाए, लेकिन कोई फॉर्मूला उनको नजर नहीं आ रहा है, खासतौर पर नीतीश कुमार की वापसी के बाद। चूंकि नीतीश कुमार चाहे कितने भी कमजोर क्यों ना हो गए सीटों के मामले में, कम सीट क्यों नहीं हो गई हो, लेकिन आज की तारीख में भी बिहार की राजनीति में जैसा वो चाहेंगे बीजेपी से मनवा लेंगे वो, और बीजेपी की भी मजबूरी है। तो बीजेपी को भी बैलेंस करना है chirag paswan में, नीतीश कुमार में। chirag paswan को छोड़ना नहीं चाहते हैं, नीतीश कुमार को लेकर के चले आए हैं, तो बीजेपी भी दुविधा में है कि करे तो क्या करे, किसको पकड़े, किसको छोड़े, कैसे सहेजे, कैसे तालमेल बिठाए, कैसे सामंजस्य बिठाए। उधर मांझी जी आंख दिखा रहे हैं, उपेंद्र कुशवाहा खामोशी से सब तमाशा देख रहे हैं, मुकेश सहनी भी मजा ले रहे हैं, सब कुछ
और उपेंद्र उपेंद्र कुशवाहा तो सीतामढ़ी सीट में अपना कार्यक्रम शुरू भी कर दिया।
वहां भी शुरू कर दी। सीतामढ़ी सीट ने वो तो कई लोकसभा सीटों पर उन्होंने चिन्हित किया, वहां पे प्रचार प्रसार कर ही रहे हैं, अपने जनाधार तलाशी रहे हैं, और सीतामढ़ी तो उनकी चौदह में सीट ही रही है, तो एक तरीके से दावेदारी भी जता रहे हैं।
जी। जी।
तो बहुत ऐसी परिस्थितियां हैं। दूसरी बात ये कि यहाँ पर NDA में अगर किसी भी तरह से उनको लगे कि चलो इसी में कंप्रोमाइज करके रहना है, चूंकि यहीं से जीत सकते हैं, निकाल सकते हैं सीट, तो एक उनके सामने प्रश्न ये होता है कि सबसे बड़ी बात कि सीटों का कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। 2019 से अब इस बार सीटें कम हो जाएगी, वो पार्टी उनकी मजबूत हुई है, जनाधार बढ़ा है, लेकिन सीटें कम हो जाएगी। ये जानते हुए भी कि रामविलास पासवान के पुत्र हैं, वो असल उत्तराधिकारी है, और ये चीजें हजम नहीं हो रही है पशुपति पारस की वजह से, चूंकि दो धड़े में पार्टी बन गई है।
तो अब chirag paswan को ये लगता है कि 2019 से 2024 में हम छह से छह प्लस एक से अब तीन या चार सीट पर आ जाएंगे, तो 2029 में कहीं ऐसी स्थिति ना हो जाए कि बीजेपी कहे कि हमारे सिंबल पर चुनाव लड़िए। सारी बातें हो रही है, अंदर खाने सब चर्चा हो रही है, उससे भी कमजोर हो सकती है पार्टी ना। दो तीन सीटों सांसद वाली पार्टी का क्या ये रहेगा।
जी, जी।
तो बहुत सारा कैलकुलेशन चल रहा है, फिलहाल कोई रास्ता दिख नहीं रहा है। दूसरी तरफ कहा जा रहा है कि Tejashwi यादव से बातचीत चले, तो बातचीत क्यों ना हो, विकल्प तो देखना पड़ेगा ना, और पहले से ही तय करना पड़ेगा ना। आज शक्ति यादव से मैंने पूछा था कि क्या chirag paswan की Tejashwi यादव से बात हुई थी, न डिनाई किया न एक्सेप्ट किया। उन्होंने कहा कि राजनीति में बातचीत होती रहती है, फ्लाइट में ही गए थे तो कैसे गिरिराज सिंह और लालू जी की बातचीत हो गई, एक एग्जाम्पल दिया उन्होंने।
हो गई। जी।
तो बातचीत होती रहती है, इसमें कौन सी बड़ी बात है।
हम्म हम्म।
हम कहते हैं आप तो एक्सेप्ट कीजिए या डिनाई कीजिए। और, और ये भी खबर आई, आरएलजेपी के ही एक नेता हैं, उन्होंने दावा किया कि जिन ग्यारह लोकसभा सीटों पर जो प्रभारियों के नाम का ऐलान किया है वो लालू यादव के कहने पर, लालू यादव ने जिन जिन सीटों को चिन्हित किया है उन उन सीटों पर उन्होंने प्रभारी के नाम का ऐलान किया है, और chirag paswan उन उन सीटों पर लालू यादव से चाहते हैं कि ये सीटें मिले। लालू यादव के पास तो वैकेंसी की कमी नहीं है, फिलहाल सीटों की कमी नहीं है, क्योंकि नीतीश कुमार सत्रह सांसद वाले सोलह सांसद वाले निकल गए, सत्रह सीटों की दावेदारी थी उनकी, तो सत्रह तो बची ही हुई है ना।
नहीं है।
तो जाहिर तौर पर chirag paswan को यहाँ जितना मिलेगा उससे ज्यादा तो वहां मिलने का है ही स्कोप।
हम्म। हम्म।
हालांकि ग्यारह सीटें मुझे नहीं लगता है कि मिल जाए, लेकिन जितनी सीटें NDA में मिल रही है उससे डबल भी मिल सकती है वहां पे, इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता है।
हम्म। मिल सकती है, मिल सकती है, मिल सकती
तो chirag paswan को ये भी लगता है कि यहाँ रहें या वहां जाएं, फायदे का सौदा क्या है, यहाँ रहने पर जीतने की गारंटी तो है। अब तक का जो परिस्थिति दिख रही है, chirag paswan जैसा कहते हैं कि चार सौ सीट जीतेंगे इस बार हम लोग, जो राम मंदिर और ये सब जो मोदी लहर की बात वो कहते हुए है, तो यहाँ रहने पर जीत की गारंटी तो है, लेकिन वहां पर भी अगर मान लिया कि इसे डबल सीट पर आते हैं, सात सीट आठ सीट नौ सीट पर चुनाव लड़ते हैं, तो हो सकता है कि उसमें से चार सीट पांच सीट हारे तो भी तो जितनी सीटें यहाँ मिल रही है उसके बराबर वो सीट ले आएंगे।
है। जी जी। सीट ले आएंगे। जी जी।
तो ये भी उनके दिमाग में चल रहा है। और दूसरी बात, यहाँ पर मोदी लहर का क्लेम होगा, बीजेपी कहेगी कि हमारी वजह से जीते आप, और वहां पे जाते हैं तो फिर ये कह,
अपनी अपने बलबूते पर
कह सकते हैं कि हम अपने बलबूते पर जीते हैं और इस वेव के अगेंस्ट में हमने जीता है, चुनाव जीता है, तो एक अलग कद बढ़ेगा उनका।
हम्म। हम्म।
ये तमाम चीजें चल रही है, कैलकुलेशन चल रहा है, और अंतिम वक्त में देखिएगा कुछ ना कुछ खेला जरूर होगा। मांझी जी का समर्थन जताकर भी उन्होंने संकेत दे रखा है, लगातार दे रहे हैं दलित का, महादलित दलित कॉम्बिनेशन बना रहे हैं। मांझी जी को तो जब चाहे तब वो जिस तरीके की बॉन्डिंग है उन लोगों के बीच में, तो ये तमाम चीजें चल रही है, बहुत दुविधा की स्थिति में है।
जी।
परिस्थिति ऐसी हो गई है कि डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं chirag paswan की करना क्या है क्या नहीं करना है। लेकिन हाँ, विकल्प हमेशा खुला हुआ है उनके लिए, विकल्प खोल करके रखे हैं और हर जगह बातचीत हो रही है। और यही चीज है जो पशुपति पारस को और इनकरेज करती है। पशुपति पारस को यह लगता है कि chirag paswan अंतिम वक्त में पाला बदलेंगे, NDA से बाहर जाएंगे और तब उनके लिए किस्मत खुल जाएगी, उनके लिए लॉटरी लग जाएगी। और इस बात का इंतजार कर रहे हैं।
लग जाए।
और यही वजह है कि ताल ठोक करके एक एक चीज बोल रहे हैं वो कि, और ये तक बोल रहे हैं कि टेक्निकली तो वो है ही नहीं NDA में। 2020 का एग्जांपल देते हुए या फिर बाहर में जो उम्मीदवार दिया था chirag paswan ने कई राज्यों में, उसका एग्जांपल देते हुए, तो कई सारी चीजें हैं।
हम्म।
देखते हैं, मुझे लगता है कि थोड़ा सा इंतजार कीजिए, आठ नौ फरवरी, नौ फरवरी के बाद ही चीजें धीरे धीरे क्लियरिटी आती चली जाएगी और वो वक्त भी आएगा जब हम लोग इस कंक्लूजन पे, निष्कर्ष पे, अभी तो हम लोग संभावना पे बात कर रहे हैं, निष्कर्ष पे भी निकल जाएंगे कि क्या होता है।
क्लियर हो जाए। जी।
पाठक।
जी जी जी। राजनीति में गारंटी शब्द का कोई स्थान नहीं है। आपने हमारे विश्लेषण को सुना और ये भी तय है कि फरवरी महीने में इस सारे मामलों का पटाक्षेप हो जाएगा और तस्वीर सामने आ जाएगी। चुनावी मैदान में सभी लोग दो दो हाथ करने को आतुर होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आशुतोष जी आप।